श्री राधे राधे। भक्तों, किसी सामर्थ्यवान पुरुष की आश्रय ग्रहण कर लेता है जो उनके चरणों की शरण में जो पहुंच जाता है, उनके ऊपर जो भरोसा करता है, उनकी कृपा पर विश्वास करता है, उनका दर्शन प्राप्त करता है, वो व्यक्ति सदा उत्साह के साथ परमार्थ में, अपनी साधना में, अपनी भक्ति में लगा ही रहता है। उसको सफलता मिलती है, उसको भगवान की कृपा का अनुभव होता है। कल आप श्रवण कर रहे थे महान संत माता Dharm Ji के चरित्र में कि उनका आशीर्वाद प्राप्त करके ललिता जो मरणासन्न थी वो संभल गई और 102 वर्ष से अधिक उम्र तक वो यद्यप शरीर से कमजोर थी, लेकिन मन से मजबूती के साथ अपने सेवा कार्य में भक्ति में लगी रही। और ललिता जी ठीक होकर के अजमेर चली गई थी। वहीं नर्सिंग होम के पास वाले घर में एक कांगड़े के दंपत्ति रहते थे। उनकी स्त्री ललिता जी के यहाँ सत्संग में आती थी। Dharm Ji की बातें सुनती तो मुग्ध हो जाती है। Dharm Ji का चित्र देख करके वो मुग्ध हो गई। वो कांगड़े जाने लगी तो डैडी जी का पता साथ ले गई। डैडी जी ने वहाँ एक छोटा सा अस्पताल खोल रखा था और घर आने वाले लोगों का इतना ख्याल रखते थे वो कि उनका अस्पताल सेवा के लिए समर्पित था। और वहाँ एक माता की बात जो मैं सुना रहा था अभी, जो स्त्री आती थी ललिता जी के यहाँ सत्संग में, उनका पति बीमार हो गया था और उनके घर वाले लोग डैडी जी के अस्पताल में उन्हें ले गए। इलाज अभी शुरू ही हुआ था कि उन्हें पता चला कि उन दिनों Dharm Ji वहाँ डैडी जी के घर पर रह रही थी। बस उस माता के हृदय में उनके दर्शन की तीव्र अभिलाषा हो गई और वो दर्शन की तीव्र अभिलाषा लिए हुए अपने पति को लेकर Dharm Ji से मिलने गई, दर्शन करने गई। Dharm Ji भी उनसे मिलकर बहुत खुश हुए। अजमेर की बातें होती रहीं। ललिता जी की ठाकुर संलग्नता की सुखद चर्चा चलती रही।
शाम को Dharm Ji उन्हें साथ ले नदी किनारे चल पड़ी थी और वहाँ जो हरिचर्चा शुरू हुई तो समय का भान ही नहीं रहा। Dharm Ji ने ठाकुर लीला सुनानी प्रारंभ की। उस वक्त Dharm Ji के चेहरे पर इतना तेज था कि उनका पूरा मुख प्रकाशमान सा हो गया। उन लोगों को खूब दिव्य दर्शन हुए। भक्ति भाव से सराबोर व दंपत्ति जब अजमेर पहुंचे तो ललिता जी को यह सुखद घटना सुनाई। तारा जी भी पास ही बैठी थी। सभी ने उन दिव्य विभूति को याद करके संकीर्तन आरंभ कर दिया। भजनों का जो दौर चला तो समय का भान ही नहीं रहा। अजमेर में उनके सत्संग की अभिन्न सखी तारा जी शांत स्वभाव की संकोची, मृदुल, मृतभाषिणी, उन दिनों पारिवारिक जटिलताओं में उलझी हुई थोड़ा परेशान सी थी। कभी कभी तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती थी। Dharm Ji का उन पर अपार स्नेह था। एक दिन सत्संग कीर्तन के बाद ललिता जी के द्वारा उन्होंने तारा जी के लिए संदेश भेजा, भगवान की पूजा करो, साधना करो, पति का रास्ता नहीं बदलेगा, इस नौकरी में ही रहेंगे, प्रार्थना करो। तारा जी को उनके संदेश से बहुत अधिक संबल मिला। जो घबराई हुई थी उससे बिल्कुल उबर गए। और उस दिन सत्संग में अचानक किसी भावावेश में Dharm Ji ने अपने परिकर के पूर्व जन्म का वृत्तांत बतला दिया। उन्होंने बतलाया भक्तों, उन्होंने कहा कि तारा जी, जिनकी बात मैं सुना रहा था अजमेर की बात, कि जो पारिवारिक जटिलताओं से उलझी हुई परेशान थी बहुत, उन तारा जी की बात बतलाया Dharm Ji ने। उन्होंने कहा कि तारा जी पूर्व जन्म में मथुरा की किसी यादव की गोप कन्या थी। तेरह वर्ष में ही उनकी मृत्यु हो गई थी। इतनी बात उनकी पूर्व जन्म की बता दी। बिल्लो जी ललिता जी के परिकर की सखी हैं। संतोष जी चंद्रावली सखी का ही स्वरूप है। शकुंतला जी ब्रज गोपी थी, उनका नाम अनुराधा था। भक्तों, ये सब पूर्व जन्म की बातें Dharm Ji ने बता दी। उन्होंने आठ श्रेणी पार कर ली थी और उनकी देवरानी इंद्रावती जी ने पांच श्रेणी पार कर ली थी।
शकुंतला जी अब और जन्म नहीं लेंगी। ये आश्चर्यमयी बातें सुन करके ललिता जी गदगद हो गई और प्रेमातिरेक से आंसू बहाने लगी। भावावेश में Dharm Ji ने उस दिन और भी कितनी ही बातें बतला दी लोगों के पूर्व जन्म की। अजमेर पहुंचकर ललिता जी ने तारा जी को Dharm Ji का पूरा संदेश दिया। घंटों अपनी इन आराध्या की ही चर्चा चलती रही। महाराज, Dharm Ji के प्रति लोगों का बहुत ऊंचा भाव था। कुछ दिन बाद ललिता जी के यहाँ संकीर्तन का आयोजन था। शीला देवी गुप्ता जी, जिनको मास्टरनी जी कहा जाता था, वो पास ही बैठी थी। कहने लगी, बहुत दिन से Dharm Ji का पत्र नहीं मिला, तुम्हें आए बहुत दिन हो गए, ऐसा तो वे करती नहीं है। शीला जी का उनको याद करना था कि उसी दिन Dharm Ji का पत्र मिल गया। उमंग में भरकर ललिता जी ने अपने पुत्र हरिचरण को भेज उसी वक्त तारा जी और शीला जी को बुलवा लिया और लो Dharm Ji के लाड़ प्यार में पगी हुई सत्संगी टोली बैठ गई। अपने कन्हैया की लीला चर्चा में Dharm Ji के पत्र में लिखा था भक्तों, कितना अद्भुत उनका भक्ति का ऊंचा भाव था और अनुभूतियां कितनी थी। पत्र में उन्होंने लिखा था, सावन में हरियाली तो सर्वत्र ही छा जाती है, पर व्रज की हरितिमा में एक विचित्र दिव्यता है। ऐसा प्रतीत होता है कि कोई दिव्य नील पीत ज्योति घुल मिल करके हरिताभा के रूप में प्रकट हो रही हो। आज कन्हैया ने जैसे ही विपिन में प्रवेश किया, उन्हें कुछ सखाओं ने घेर लिया। यमुना तटवर्ती सघन कुंजों में एक सघन वृक्ष के नीचे सुचिक्कन शिला पर कन्हैया बैठ गए। आज सखाओं में कन्हैया का मनमाना श्रृंगार करने की धुन थी। कोई सखा सुंदर सुंदर मोर पिच्छ एकत्रित करके लाया है तो कोई वन्य पुष्प, कोई वन्य रंगों से इन्हें सुसज्जित करना चाहता है तो कोई गुंजा माल से उन्हें सुशोभित करना चाहता है। हो भी क्यों ना, यदि कोई सुंदर वस्तु मिलती है तो वो कन्हैया के लिए ही हो तो होती है, क्योंकि सखा तो कन्हैया का ही है। उनका कन्हैया, यशोमती का लाडला, व्रज का दुलारा, सबका जीवन प्राण जो है। सखाओं ने कहा, कन्हैया आज तो हम सब अपनी इच्छा अनुसार तुम्हारा श्रृंगार करेंगे।
तुम्हें अपने राजा बनाएंगे। अपना राजा बना करके हम देखना चाहते हैं तो कितना सुंदर लगेगा। कन्हैया के लिए कुछ करना तो चाहे कोई, वो कब इनकार करता है। प्रेम से अर्पित एक पुष्प या एक पत्र के लिए भी वो संपूर्ण संपूर्ण विश्व का राज्य ही दे सकता है। नहीं, इतना ही नहीं, वो तो उसके हाथों बिक जाएगा। सखाओं ने कन्हैया का श्रृंगार करना आरंभ किया। किसी ने रंग बिरंगे वन्य पुष्पों की माला पहराई, किसी ने विविध रंगों से चित्रांकन किया, किसी ने पत्तियों के आभूषण बना पहनाए। एक श्वेत मालती की माला को तिरछी करके कन्हैया की घुंघराली अलकावली में लटका दी। उसमें सात मयूर पिच्छ लगाए, तीन तीन दोनों तरफ और एक बीच में। लंबे फूलों के कुंडल बनाए। गगन में छाद मेघाच्छादित था, अतः दिन में भी संध्या की सी सुरमई छटा छाई हुई थी। सहसा शीतल पवन के झोंके कन्हैया से क्रीड़ा करने लगे। उनकी मिलन लालसा और तीव्र हुई। पवन का वेग और बढ़ा। अब तो बड़े वेग से पवन चलने लगी। कन्हैया का मोर पंखों का मुकुट पवन में लहरा रहा था। उनकी घुंघराली अलकावली पवन में नन्हे मृग शावकों की तरह क्रीड़ा कर रही थी। वृक्ष लताएं झूम झूम कर नृत्य कर रहे थे। कन्हैया झूम रहे थे, उनका पीताम्बर लहरा रहा था। अरुण पट के छोरों की लहरान दर्शनीय थी। कभी अरुण पट छोर पवन में उड़ते और कभी फिर कन्हैया से लिपट जाते। प्रकृति झूम रही थी और कन्हैया को देख देख उनके सखा लोग भी झूम रहे थे, सब झूम रहे थे। इस झूम भरी झांकी ने सबके मनों को सरस झूम से भर दिया। ललिता जी ने भाव में एक बार फिर यह पत्र पढ़ा और फिर एक बार, और इसके बाद कितने ही दिन रोज पढ़ पढ़ करके वे सब कन्हैया की श्रृंगारमयी झूम में शामिल होती थी और इसमें Dharm Ji का चेहरा सदा झांकता नजर आता था। ठाकुर के चिंतन में निरंतर रत रहने वाली Dharm Ji परिवार की अवहेलना को भी श्याम सुंदर का प्रसाद समझकर प्रसन्नता से झेल लेती थी।
और महाराज, बीजी को Dharm Ji का डैडी के यहाँ अधिक जाना अच्छा नहीं लगता था। उनकी धर्म संसार से विरक्त सा जीवन जिए उन्हें सह्य नहीं था। पर जबरदस्ती Dharm Ji को संसार में रत भी नहीं किया जा सकेगा, वो अच्छी तरह जानती थी। वो दिन रात Dharm Ji को काम में व्यस्त रखने लगी ताकि उन्हें डैडी जी के यहाँ जाने का समय ही न मिले। इस तरह बीजी का आक्रोश Dharm Ji पर निकलता था। वैसे भी नौकरी के साथ इतना समय निकालना मुश्किल सा ही था। डैडी जी ये सब देख करके श्रद्धा न हो, इतना ही कह पाते, यहाँ गुदड़ी में लाल पल रहा है, इन्हें खबर ही नहीं है और कदर भी नहीं है। वास्तव में प्रभु पथ पर चलने वाले प्रेमी जनों को ये सब झेलना ही पड़ता है, पर उनको कोई भी विघ्न बाधा बन उस पथ पर अग्रसर होने से विमुख नहीं कर पाता। भक्तों बड़े भाग्यशाली थे डैडी जी अर्थात मेजर जनरल अमरनाथ शर्मा जी। एक दिन Dharm Ji डैडी जी के यहाँ ही थी। उनके यहाँ कुछ विदेशी अतिथि भी आए हुए थे। डैडी जी कहीं बाहर गए हुए थे। दोपहर को Dharm Ji से मिलने उनके श्रद्धालुजन आ गए। पूरन देई जी, हीरा देई जी, शकुंतला जी, इंदिरा जी, बिल्लो जी सभी ही तो थीं। आज तो मलका और चंचल भी साथ ही थी। सबको देखते ही Dharm Ji को आवेश सा हो गया। इस दीवानी मंडली ने पूरे वातावरण में दीवानगी ही भर दी। पल भर में आंगन में दरियां बिछ गईं और संकीर्तन शुरू हो गया। शुरू में धीरे धीरे ताल से कीर्तन की सुमधुर धुन शुरू हुई, पर थोड़ी देर में श्याम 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 की पुकार से पूरा वातावरण गूंज उठा। श्याम श्याम टेरती मानो ये गोपियां विरह गीत गा रही थी। अंतर मन में तीव्र कुलाकुलाहट भरती ये श्याम श्याम की टेर क्रंदन सी बन सुनने वालों के दिलों को भेदती आकाश मंडल तक पहुंचने लगी। मलका और चंचल के लिए भी यह वातावरण असहनीय हो गया। वे कुछ समझ न पाए, पर सबके साथ ही उनका भी रुदन श्याम श्याम की करुण पुकार में परिणित हो गया।
Dharm Ji के अरुणिम मुखारविंद पर आह्लाद भरी आभा छिटक रही थी, पर उसी में मिश्रित थी श्याम सुंदर के आगमन के लिए मनुहार करती उनकी पुकार। अश्रु प्रवाह से उनका उर आंगन भीग चुका था। वे समाधिस्थ सी थी। इधर पूरन देई, शकुंतला जी और हीरा देई जी भी जोर जोर से श्याम श्याम पुकारती आंसू बहा रही थी। डैडी जी का ये प्रांगण उस समय मानो शरद निशा का यमुना पुलिन हो, जहां रास के मध्य से श्याम सुंदर अंतर्धान हो गए हों, ऐसी स्थिति का बन गया था। ऐसा करुणा भरा वातावरण हो गया था कि उस समय वहां पत्थर भी द्रवित हो जाते। सबकी आंखों से झरझर आंसू गिर रहे थे। इस वातावरण से आकृष्ट होकर के वे विदेशी अतिथि भी कौतूहलवश बाहर निकल आए। उनके लिए यह सब नवीन ही नहीं, बहुत आश्चर्यजनक भी था। कुछ भी नहीं समझ पाई वो विदेशी महिलाएं। धर्म जी की स्थिति देख करके भय मिश्रित विस्मय से भर उठी। कभी वे धर्म जी के आंसू पोंछ उन्हें चुप कराने की कोशिश करती हैं, कभी पूरन देवी जी को न रोने के लिए प्रार्थना करती हैं। यहाँ तक कि दोनों बच्चियों का रोना भी थम नहीं रहा था। सारा वातावरण श्याम श्याम की करुण पुकार से गुंजायमान हो उठा था। श्याम श्याम बोलती रोती थी सब। करीब डेढ़ घंटे तक ये करुण पुकार आकाश मंडल को इसी तरह भेदती रही। धीरे धीरे सब शांत होते दिखाई देने लगे। धर्म जी तो पूरी तरह समाधिस्थ हो गई थी। उनका पूरा शरीर जड़वत हो इतना भारी हो गया कि लीलावती जी उन्हें अंदर कमरे तक नहीं ले जा सकती थी। असमर्थ वो अपने को पाई। वो विदेशी महिलाओं की सहायता से धर्म जी को सहारा देकर के अंदर ले गए। इधर श्रीमती पूरन देई और हीरा देई भी शामिल थी, जो थी वो एकदम शिथिल हो गए। थोड़ी देर बाद स्वस्थ चित्त हो वे सब अपने अपने घर गए। डैडी जी के आने पर उन विदेशी महिलाओं ने विस्मय भरा हुआ वो पूरा सुनाया दृश्य जो देखा था।
नैडी जी ने तुरंत ही कहा, अवश्य आज पूरन देवी जी आई होंगे। उनके आ जाने से तो Dharm Ji अपने भाव रोक पाने में एकदम ही असमर्थ हो जाती हैं। Dharm Ji को उस स्थिति में देख वो पूरन देवी से रुष्ट से हो गए। वो Dharm Ji की संपदा को गोपनीय रखना चाहते थे, पर खुद Dharm Ji का भी इस सब पर कुछ जोर नहीं था। सब ठाकुर जी की इच्छा ही थी। वे नटखट गोपनीय से गोपनीय वस्तु को भी उजागर कर कौतुक करते ही रहते हैं। एक बार भक्त प्रवर हृदय नारायण जी, जिन्हें सब योगी राज जी के नाम से जानते थे, श्रीमद् भागवत जी की कथा कर रहे थे। योगी जी महाराज कथा में कभी रास पंचाध्यायी पर प्रवचन नहीं करते थे। वो जन साधारण को इसका अधिकारी नहीं समझते थे। पर उस रोज श्रोताओं को ये सुखद आश्चर्य देने को, देखने को मिला कि योगी जी महाराज ने कई प्रसंगों को छोड़ सीधा रास पंचाध्यायी की टीका करनी शुरू कर दी, और वो भी इतनी सरलता से, इतनी सरसता से कि सभी झूम उठे। चिन्मय वृंदावन का दृश्य प्रस्तुत करते हुए, शरद रात्रि का वर्णन करते हुए, कन्हैया के वंशी वादन से मानो पूरे पांडाल को गूंजा दिया। इस अनहोनी घटना से सभी हैरान थे। गोपी गीत और उसके बाद महारास का वर्णन करते करते योगी राज जी स्वयं भी चौंक से गए और बोलते बोलते एकाएक चुप हो गए। पूरा पांडाल शांत स्तब्ध सा था। थोड़ी देर चुप रहने के बाद योगी राज जी बोले, लगता है पांडाल में कोई परम संत बैठे हैं, जिनकी उपस्थिति ने मेरे हृदय के गुप्त धन को मेरे मुख से उजागर करवा दिया। इतना कह वो पांडाल में बैठे सभी श्रोताओं का अवलोकन करने लगे। उनकी निगाह घूमती घूमती पांडाल के बीचों बीच बैठी एक दिव्य विभूति पर पड़ी और वहीं टिक गई। योगी राज जी की आंखों में हृदय की समस्त श्रद्धा उमड़ पड़ी। कुछ देर बाद स्वस्थ चित्त हो उन्होंने फिर आगे प्रवचन शुरू किया। जी हाँ, ये दिव्य विभूति और कोई नहीं, महाराज वो Dharm Ji थी। और अपने को सबसे छिपाती हुई थोड़ी देर बाद चुपचाप पांडाल से बाहर आ गई।
आध्यात्मिक संपदा के इस ऐश्वर्य से युक्त श्री Dharm Ji के इन अलौकिक क्रियाकलापों को समझ पाना, पहचान पाना किसी के लिए भी इतना सहज नहीं था। योगी जी अपने जिस उच्चतम भाव को छिपा कर रखे थे, आज Dharm Ji के कारण सब प्रकट हो गया था उनका। भक्तों, सन 1960 की बात है। तब तक कमला जी को Dharm Ji के दर्शन नहीं हुए थे। एक दिन स्वप्न में कमला जी ने एक सरोवर देखा जो शायद राधा कुंड का ही दृश्य था। वैसी सीढ़ियां और खूब कमल के फूल खिले हुए थे। उस सरोवर में एक सुंदरी बाला अपनी साड़ी घुटनों से कुछ ऊपर उठाए नीचे झुकी सरोवर में अपने अंजलि में उठाए गोपाल के लिए कह रही है, लो तारा जी, बाल गोपाल, इनकी सेवा किया करो। कमला जी हर्ष से विभोर हो उठी। अगले दिन तारा जी को सब बताया। गंभीर तारा जी सब समझ गई थी, पर मुख मुद्रा से कुछ भी न झलका। वर्षों बाद उनके पौत्र समीर के मुंडन के उत्सव पर आई Dharm Ji को देख कमला जी ने झट से उन्हें पहचान लिया और चहकती हुई तारा जी को बोली, तारा जी यही तो वे सरोवर वाली हैं, यही तो हैं वो सरोवर वाली, आपको गोपाल जी की सेवा सौंपने वाली। कमला जी की बात सुन तारा जी मंद मंद मुस्कुरा दी और कमला जी को उन्हें प्रणाम करने के लिए संकेत किया। कमला जी ने बहुत ही श्रद्धा से प्रणाम किया। तारा जी ने जब कमला जी के स्वप्न की बात Dharm Ji को बताई तो Dharm Ji ने पूछा, तारा जी गोपाल सेवा का क्या हुआ? स्वप्न में दी सेवा साक्षात ही होती है? इतना कह Dharm Ji हंस दी। उसके बाद तारा जी ने गोपाल जी की विधिवत सेवा शुरू कर दी और अपने गुरु के इस अमूल्य उपहार पर स्वप्न में की गई कृपा पर निहाल हो गई।
भक्तों, परम कृपाल ठाकुर जी इन सामर्थ्यवान अपने भक्तों जैसे Dharm Ji के माध्यम से कितनी कृपा करते हैं, कितनी सखियों के ऊपर कृपा की। तारा जी की बात सुन रहे थे आप। इसी तरह से भावुक बिल्लो जी के ऊपर भी बहुत कृपा की थी। और फिर तो रास के रस का ही आनंद सबको प्रदान किया। उस सब बातें मैं आपको कल सुनाऊंगा। आज इन महान भक्त माताओं सहित Dharm Ji के चरणों में बारंबार प्रणाम कर रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।